परिचाएग सोम्या, क्या तुम्हें पता है कि आज के तूफान से हमारे लाके के कई पेड उखड गए हैं? हाँ विनीत, वो देखो, एक बहुत बड़ा पेड बीच में से तूट गया है अरे हाँ, यह तीवार पर गिरा हुआ आधा तूटा पेड का हिस्सा एक सुन्दर तिर्भुज बना रहा है बहुत अच्छे विनीत, क्या तुम इन दिनों स्कूल में जामिती पढ़ रहे हो? हाँ सो मिया, आजकल हम तिर्भुजों की रचना करना सीख रहे हैं इस पार्ट में आप तिर्भुज की रचना करना सीखेंगे उत्यश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दी गई रेखा के समानांतर एक रेखा खीजना एक तिर्भुज की रचना करना जिसकी तीनों भुजाएं क्या थो एक तिर्भुज की रचना करना जिसकी दो भुजाएं तथा उनके बीच का कौन ग्याथ हो समनानतर रेखाओं की रचना एक अनुप्रस्थ कार्ट की दो रेखाओं परस पर समनानतर कही जा सकती है यदि संगत या वैकल्पिक आंतरिक कोणों का प्रतेक युग्म बराबर हो इस साकृति में यदि कोण तीन कोण दो के पराबर है अथवा कोण एक कोण दो के पराबर है तब रेखा M को रेखा N के समनानतर कहा जाएगा हम समनानतर रेखाओं की रचना करने के लिए रूलर और परकार का उपियोग करते हैं तो आईए समनानतर रेखाओं की रचना करना सीखें चरण एक एक लंबी रेखा M कीचिए तथा इस पर एक बिंदू X अंकित कीचिए चरण दो इसके उपर कुछ दूरी पर एक बिंदू Y अंकित कीचिए तथा इसे बिंदू X से मिलाईए चरण तीन X को केंद्र मानकर तथा कोई भी तरिज्या लेकर रेखा M को बिंदू Z पर तथा X Y को V पर काटता हुआ एक चाप खीचिए चरण चार Y को केंद्र मानकर तथा वही तरिज्या लेकर X Y को बिंदू U पर काटता हुआ एक चाप P Q खीचिए चरण पांच परकार की सहायता से V Z को मापिये चरण चै U को केंद्र मानकर तथा मापी गई तरिज्या लेकर चाप P Q को S पर काटता हुआ एक चाप खीचिए चरण साथ S और Y को मिलाईए तथा रेखा N बनाने के लिए इसे आगे पढ़ाईए चरण आठ एक आंतर अनता कोण S Y X तथा Y X Z को मापिये आप देखेंगे कि कोण S Y X बराबर है कोण Y X Z के अता रेखा N समानांतर है रेखा M के त्रिभुजों की रचना दो भुजाएं तथा उनके बीच का कोण यानि साइट, एंगल, साइट या S A S दो कोण तथा उनके बीच की भुजा यानि एंगल, साइट, एंगल या A S A सम कोण कर्ण तथा एक भुजा यानि राइट एंगल, हाइपोटेनस, साइट या R H S आएए, हम सभी चार प्रकार के तिर्भुजों की रचना करना सीखते हैं S S S कसावटी आएए, हम एक तिर्भुज खींशते हैं जिसकी तीनों भुजाएं, रूलर और प्रकार की सहयता से 4 सेंटिमीटर, 5 सेंटिमीटर, तथा 6 सेंटिमीटर मापी गई हैं चरण एक, एक 5 सेंटिमीटर लंबा, रेखा खंड खींचिये चरण तो, पी को केंद्र मान कर, तथा 1 4 सेंटिमीटर की त्रिज्या लेकर, एक चाप खींचिये चरण 3, क्यू को केंद्र मान कर, तथा 1 6 सेंटिमीटर की त्रिज्या लेकर, पिछले चाप को बिंदु आर पर काटते हुए, एक अन्य चाप खींचिये चरण 4, बिंदु आर और पी को मिलाए, बिंदु आर और क्यू को मिलाए, 4 सेंटिमीटर, 5 सेंटिमीटर, और 6 सेंटिमीटर भुजाओं वाला, एक तिर्भुज तयार हो जाता है SAS कसोटी, आईए, अब हम एक तिर्भुज खींचते हैं, जिसकी दो भुजाएं, 4 सेंटिमीटर, तथा 5 सेंटिमीटर लंबी हैं, तथा अंतर गतकोन 30 डिग्री का है चरण 1, 5 सेंटिमीटर लंबा, एक रेखा खंड खींचे, चरण 2, Q को कोन का केंद्र मान कर 30 डिग्री मापिये, तथा बिंदू S अंकित कीचे चरण 3, बिंदू Q और S को मिलाते हुए, एक अर्द रेखा S Q खींचे चरण 4, Q को केंद्र मानते हुए, तथा 4 सेंटिमीटर की द्रिज्य लेकर, अर्द रेखा Q S को बिंदू R पर काटते हुए, एक चाप खींचे चरण 5, P तथा R को मिलाइए, 4 सेंटिमीटर तथा 5 सेंटिमीटर की दू भुजाओं एवं 30 डिग्री के एक अंतरगत कोन वाला एक तिर्भुज P Q R तयार हो जाता है A S A कसोटी आईए, अब हम एक तिर्भुज की रचना करते हैं, जिसके दो कोड़ों की माप 40 डिग्री तथा 80 डिग्री है, एवं उनके बीच की भुजा की माप 5 सेंटिमीटर है चरण एक, पांच सेंटिमीटर लंबा एक रेखा खंड़ खीचे चरण तो, केंद्र के रूप में, बिंदु Q को लेकर 40 डिग्री का कोड़ माप ये, तथा बिंदु S अंकित कीचिए चरण तीन, बिंदु Q तथा S को मिलाते हुए, किरण S Q खीचिए चरण चार, केंद्र के रूप में, बिंदु P को लेकर 80 डिग्री का कोड़ माप ये, तथा बिंदु T अंकित कीचिए चरण पांच, बिंदु T तथा P को मिलाते हुए, अर्थ रेखा T P कीचिए चरण चै, किरण S Q तथा T P के प्रतिछेदन बिंदु को हार से अंकित कीचिए 40 डिग्री तथा 80 डिग्री के दू कोड़ों तथा उनके बीच की 5 सेंटिमीटर की भुजावाला एक तिर्भुज P Q R तयार हो जाता है RHS कसोड़ी आएए, अब हम एक तिर्भुज की रचना करते हैं, जिसके कोण की माप 90 डिग्री है, तथा आधार और कर्ण, क्रमशा 8 सेंटिमीटर और 10 सेंटिमीटर है चरण एक, एक रेखा L खींचिये, 8 सेंटिमीटर लंबा, एक रेखा खंड E B खींचिये चरण तो, A B के बिंदू A पर एक लंब A G खींचिये चरण 3, B को केंद्र मानते हुए, तथा 10 सेंटिमीटर की द्रिज्य लेकर, A G को बिंदू C पर काटते हुए, एक चाप खींचिये चरण 4, B बिंदू C से बिंदू B को मिलाईए, क्रमशा 8 सेंटिमीटर और 10 सेंटिमीटर आधार, तथा कंवाला समकून तिर्भुज तयार हो जाता है आत्म मूलियांकन, विवरणों के साथ तिर्भुज की रचना करने के लिए, उनकी कसोटी का मिलान कीजिए सारांश आईए, हमने जो कुछ भी सीखा है, उसे संग्शेप में तोहराएं एक दी गई रेखा के समनांतर एक रेखा की रचना कीजिए एक तिर्भुज की रचना कीजिए, जिसकी तीनो भुजाएं ग्याथ हो एक तिर्भुज की रचना कीजिए, जिसकी दो भुजाएं तथा उनके बीच का कौन ग्याथ हो एक तिर्भुज की रचना कीजिए, जिसके दो कौन तथा उनके बीच की भुजा ग्याथ हो एक समकोन तिर्भुज की रचना कीजिए, जिसका एक पाध और एक कंग ग्याथ हो